कोई कही सकता है कि ये बेफकुफ लोग है, ये 300-400 लोग हमेशा ही कठे हो जाते हैं, इन्जस्किस है, जहापर इतना ब्लेटेंट डिस्क्रिमिनेशन है, जहापर ब्लेटेंटली आप एक पूरी कम्मुनिटी को मार दानने की बात कर सकते हैं, और ऐसा नहीं है कि सिर्फ मार महन सहमती है कि इन्हें खुली छूट दे दी जाए, ये खुले सांड की तरह घुमते रहे हैं, और दिल्ली में भी जो सुरेश चोहान के नहीं यहाँ पर प्रोग्राम करा था, उस पर दिल्ली सरकार भी संग्यान ले जब सहिया भाए कोतवाल तो डरकाएगा, प्रदान सेवक को पास इंफरमेशन नहीं पहुच रही है, या प्रदान सेवक को किसी तरीके से दिखाई नहीं दे रहा है नहीं मुझे तो ये टेररिस्क लगते हैं, संथ तो नहीं है उनकी मन की आखे खुली भी नहीं है, उनकी तन की आखे खुली भी नहीं है जिस तरह से उत रखन, 36 गड़, दिल्ली, तमाम जगों पर धर्मसंसत कायोजन हो रहा है और इस तरीके से नफरती बयान दिये जा रही है क्या कहेंगे जो एक सो तिरपन ये की धारा लगाई गई है लेकिन अभी तक कुछ खास नहीं हुआ मैं बस इतना कहना चाहूंगी कि इकोल सिटिजन्शिप के लिए एक प्रोटेस्ट हुआ था दोजार बीस के अंदर और समान्ता की बात की थी जस्टिस की महबت की उनकी उपर यूएपीए लगा दिया और वह साल से जेल में और आज जिसने पूरी कम्यूटि के इनहायलेशन की बात कि इस बारे में बात की कि पूरे एक जो मुस्लिम समुदाय है उसको मार दिया जाए और इस बात को कहा गया हिंदूों अब जाग जाओ किताबे छोड़ो और हतियार उठालो और जाकर लड़ने लगो उनको अभी भी छोड़ा हुआ बहुत मुश्किल से एफार हुआ वो भी पहले हुआ था तो हमें पता है किसक जाए रेस्ट करेंगे लेकिन हम यहाँ पर यही बात को कहने के लिए हैं कि अगर आपको लगता है कि आपकी हिंदू नेशन के जो पुरा आपका सोच है हिंदू राश्ट्र में सब लोग मंजूरी दे रहे हैं तो ऐसा नहीं है अभी भी लोग हैं सच को जानते हैं सच को बले वो सच बहुत लोगों तक नहीं पहुंच पा रहा क्योंकि टीवी चानल तो टीवी चानल रहे नहीं है सेंसिबल बात तो कोई कर नहीं रहा जूटी बोल रहा है लेकिन अभी भी कुछ लोग हैं जो इस चीज को पहचान पा रहे हैं और हिंदू राश्ट्र के आपके पर आएं और साथ में ये भी कि अगर हमारे इस प्रिटेस्ट से अभी भी पुलिस को ये पता चले कि अभी भी उन्होंने जो यूनिफॉर्म पहना है उनका अलिकिन जो है वो कॉन्सिटीशन पे है लॉए और पे है अभी कोई संग परिवार पे नहीं है तो वह आक्शन मे जो लोग इस हेट असेंबली के अंदर थे वो सारे लोगों के साथ नरेंदर मोधी उठते बैठते हैं या तो बोल दे कि उठते नहीं बैठते, बैठते हैं ना उनके साथ भी घूमते हैं, उनको भी गले में हार डालते हैं, तो आप जो कहे रहे हैं वो आप कर तो रहे हैं, जो आप कर रहे हैं वो वही है जो आपके लोग कह रहे हैं, तो ये जूट और फरे अब लोग देख लोगों ने सुप्रीम कोट में वकील ने डाला है चीप जश्टिस के नाम पत्र लिखा है क्या कहेंगे कारिवाई होगी सुप्रीम कोट करेगा सुप्रीम कोट को तो मोटर कोगनिसेंस लेना चाहिए था क्योंकि इस देश को तोड़ने की बात की गई अगर कोई तुकड़े टुकड़े है तो वो यही लोग है ना इन्ही का ही वो काबलीरी हम पर यह यूज करते है वर अक्सर में तो यही लोग टुकड़े-टुकड़े की बात कर रहा है तोड़ने की बात कर रहा है एक पुरी कम्यूनिटी को बाहर करने की बात कर रहा है क्रिस्मिस की ही उपर करेंगे अरे कई लिए अगर आज बी इस देश में कुछ हिंदू को ये लगता है कि ये हिंदू राष्टर जो बनेगा इसंसे हमारा कोई जा रहा है इनको यह संथ हैं क्या आपको लगता है कि आपको कारिवाई होगी कि नहीं करें कर दिये गए क्या मतलब इसको नूट्रलाइज करने की कोशिश हो रही है नहीं मेरे इसाब से आरेस्टिंग करना चाहिए था अभी दो लोगों को जो नाम अट किया वह भी बहुत रॉटेस्ट और भॉट लोगों ने बोलना शुरू किया तो इन्हों ले buy अपना फिर भी फेस्सेविंग करने के लिए कि मानलो Supreme Court कहता है कि आपने क्या किया था हमकिस कि को मिक्स पर करता है कोट खुलेगा और वो एक्षिन लेंगे वो भी इस तरीके के कमेंड करते हैं उक्साते हैं अपने बयानों के मादे में उनको तो जेल में होना चाहिए और क्या बुले अगर कोई पूरे समाज की एनाइलेशन की बात करें तो उसको कैसे समाज में आप हिंदू राष्ट्र में हैं इसका मतलब यही हिंदू राष्ट्र है जिस समय में हम हैं यही हिंदू राष्ट्र है और कोई ऐसा कोई नया हिंदू राष्ट्र नहीं आएगा यही है जहां पर इतना ब्लेटेंट डिस्क्रिमिनेशन है जहां पर ब्लेटेंटली आप एक पूरियां बेच रहा है, वो मुसलमान बैंगल सेलर है, तो उसको ऐसी जाके रेड़ी पे उसको अटाक कर दिया जाता है, कोई मुसलमान लड़का अपने दो हिंदू दोस्तों के साथ है, तो सोची इतना जहर अंदर भुष चुका है, कि वो दोस्त ही उसकी हत्या कर देते है कि तुने जैश्री राम तु बोल के देखा, तो हम इसी हिंदू राष्ट्रम में हैं, हम जो सास भी ले रहे हैं वो इस नफरत की सास ले रहे हैं, तो आज हर एक बंदे के सामने ये एक प्रशन है, कि उसको ऐसी समाज में सास लेना है या उसको साफ करने के लिए उसको इसे लोग जीवित है तो यह सुकून देता है और हम बोलते रहेंगे जहां पर हैं बहुत में तो 75 वकीलों ने लिखा ना चीप जस्टिस को कि आप क्या कर रहें तो कोड में बोलेंगे को यूनिवर्सटी में है तो टीचर वहां पर बोलेगा तो स्टूडेंट है तो स्टू प्रयास यही करेंगे कि उन लोगों की उपर एफायर सबकी उपर एफायर हो अभी सुप्रीम कोड भी काफी सारे वकील इस पर जाएंगे कारवाई हो वो लोग अरेस्ट हो और यह फिर से रिपीट ना हो तो आप यहां पर देख सकते हैं कि किस तरीके से यहां पर प्रदर्शन चल रहा है और करीब चार-पांसो लोग यहां पर इकठे हों करके अपनी बात कर रहे हैं तो यहां पर आप देख रहे हैं कि किस तरीके से यह पूरा प्रदर्शन चल रहा है और यहां पर नारे तो यह तो पूरे मुल्की के अंदर ऐसा लग रहा है कि होना ही है तो यह तो पाहि वह तो प्रSet के अद्यान के तक ही ओसी तरीक सतरूरी है लगाने चाहिए उनकी जोटे चोटे तरण उनके ऊपर धान सीघुरीना कि नहीं नहीं है सब्सक्राइब और सब्सक्राइब और वकील जाते हैं उनके पर यूए पी लग जाता है आप कहे रहें चीहतर वकीलों ने पत्र लिखा है उसके पर कुछ कारवाई हो जानी चाहिए थी नौबत ही क्यों आई उनको पत्र लिखना पड़ा हमें उमीद है निए अपना डिमोंस्टेशन के लिए प्रोटेस््स करने के लिए आएं यह भी हमारेँ लोक कंस्टिूशन पर यकीन है और यह हमारे जभूरी हख है बर जàमارे हिए हम लोग होए है क्योंकि ये मुल्क हमारा है हम इस मुल्क में कभी भी गतल और गारत नहीं मचवा सकते ना मचाने देंगे हम ये गांधी का मुल्क है यह आपसी भाई चारे पे ही रहा जा सकता हो रहेगा और इसी के बिना पे इसकी नीव रखी गई थी आपसी भाई चारेव है, जिन्हें जाना था जो नफरत ज़दा थे वो चले गए, अब जो रहे गए वो भाई भाई रहे गए हैं, इसमें नहीं हो सकता हो जो जो होता है, जो होता है, मैं जामिया से तालुक रखता हूँ और मैंने बहुत नस्दिक से इन सब चीजों को है, मिरान हैदर मेरा दोस्त है और क्लास फैलो भी है, उमर खालिद हमने साथ में संगर्श किया है, सफूरा जर्गर जो मेरी युनिवस्टी की थी, तो जब एंडी सियो प्रोटेस्ट किया था हमने, उसके बाद शर्जील इमाम का भी नाम लेता हूँ, यहां पर लोग टाइम पे वो यह कह रहा था कि हम गांधी की तरीके से जो है, आंदूलन करेंगे और अगर वो लाठी लेके आएंगे तो हम सम्विधान दिखाएंगे, उस पर यूए पिय लग जाता है, मिरान हैदर जो जामिये की सड़कों पर प्रोटेस्ट कर रहा था, उस पर यूए और ये बहुत खराब चीज़ है, किसी भी मुल्क के लिए, कि उसका प्रधान सेवक किसी अपने बंदों को एक कम्यूटी के अगेंस में हेटी स्पीच बोलने के लिए प्रमोट करता है, और उसे सपोर्ट करता है, उत्रगण में किसकी सरकार है, अब तक कारवाई क्यों न यह क्यों बोला कि हमने नजर बनाई हुई है, कौन सी नजर बनाके रखते हैं वो, किस पर नजर बनाके रखते हैं, क्या क्यों इनके उपर कोई उमर खालिद के अगेंस्ट कोई भी उनके पास 11,000 लाग पेजों की चार्चीट जो बताते हैं वो, इतनी लंबी चार्चीट निकाली किया उस पर कोई भी सबूत आया नहीं आया शरजीर इवाम के खिलाफ क्यों ट्राइल स्टार्ट नहीं वी अब तक मिरा नहीं अब तक जेल के अंदर है तो इस वजह से जब सारी चीजे ऑन डिकॉर्ड ऑन माइक दिख रही हैं तो अब तक क्यों उनकी उपर कारवा तो जारी किया है उनकी जरुवत ही नहीं पड़नी चाहिए थी इस पीश के निकलते ही एस पी को इस प्रेक्शन ले ले लेना चाहिए था नजर बना के रखी है नजर बना के रखी है क्या लगता है कि एक सो तीरपन जो यह धारा के तहत की गई है यह इसमें तीन लोग दो 53A की बात उसमें की जा रही है तो यह बहुत मामूली धाराएं हैं जो उन्होंने वहाँ पर कहा है उसके मताबिक क्यूंकि वहाँ पर वो कुछ एक कम्यूनिटी की मुस्लिम कम्यूनिटी की क्रिस्चन्स की पूरी तरह से जैनोसाइट करने की बात कर रहे हैं लोगों को भ दिन अंबाला में एक डेड़ सो साल से ज्यादा पुरानी चर्च में तोड़ फोड की गई इसा मसी की मूर्ती तोड़ी गई यह उसके सब बात ही हुआ तो कहीं ना कहीं उन्होंने भड़काया है यह इंसा को भड़काया तो उन पर UAPA NSA यह सारे केसिस बनते हैं लेकिन अ पर UAPA का मुकदमा लगा दिया जाता है अगर वकील पूछने के लिए तरपुरा जाते हैं फैक्ट फाइंडिंग के लिए उन पर UAPA लगा दिया जाता है लेकिन यह जो नफरत पहलाने वाले लोग हैं इन पर कोई मुकदमा नहीं लगता देश के राष्ट पिता की को गा चोहानके नहीं यहां पर प्रोग्राम करा था उस पर दिल्ली सरकार भी संग्यान ले और उनके खिलाफ F.I.R करा है ति देश के राष्ट पिता है वो, प्रोग्रेस की सरकार है आखिर वो क्यों खामोश है क्या इसकी सिर्कार है लोगों को भड़काते रहें नफरते लोगों के दिलों में भरते रहें और इन पर कोई कारवाई नहीं होगी अगर यही बात कोई मुसल्मान कहता या कोई किसान कहता सिर्फ इतना कहने पर अब तक उस पर कारवाई हो जाती और वो अरेस्ट हो चुपा होता